Good morning आप सभी को। हम बात कर रहे हैं टिश्यू सिस्टम के बारे में। टिश्यू सिस्टम है तीन टाइप है, वो मैंने आपको बताया कि टिश्यू टिश्यू सिस्टम है वो देने वाले थे सच एंड हेबरलैंड ने है वो टिश्यू सिस्टम है वो दिया। तीन टाइप है वो इसके होते हैं, एपिडर्मल टिश्यू सिस्टम, दूसरा था ग्राउंड टिश्यू सिस्टम। ये दो हमने कल है वो पढ़ लिए थे दोनों वीडियो के अंदर। और आज है इसका तीसरा टाइप वेस्कुलर टिश्यू सिस्टम। जो एपिडर्मल जो टिश्यू सिस्टम था उसमें दो टाइप थे वो हमने पढ़े, एक सूट अपेक्स और एक रूट अपेक्स। सूट अपेक्स था उसका जो निर्माण, एपिडर्मिस का जो निर्माण है वो प्रोटोडर्म से होता था। वैसे ही रूट अपेक्स में जो एपिडर्मिस है उसका निर्माण डर्मेटोजन के द्वारा है वो होता है। और फिर हमने जो ग्राउंड टिश्यू सिस्टम है उसमें है वो विभिन्न प्रकार के जो डर्मिस है वो पढ़ी, जैसे कि hypodermis, cortex, endodermis, pericycle, medulla या फिर उसे पिथ भी कहते हैं, और मेडुलरी रेज के बारे में है वो हमने विस्तृत रूप से है वो चर्चा कर ली थी हमने। आज हम जो वेस्कुलर टिश्यू सिस्टम है इसका अंतिम पार्ट वेस्कुलर टिश्यू सिस्टम उसके बारे में है वो जानेंगे। वेस्कुलर जो टिश्यू सिस्टम है इसके तीन टाइप है वो होते हैं, एक होता है जाइलम, एक होता है फ्लोएम, एक होता है कैम्बियम। यानी जो जाइलम है उसे दो पार्ट में है वो डिवाइड किया गया है जाइलम को। एक होता है प्राइमरी जाइलम, एक होता है सेकेंडरी जाइलम। जो प्राइमरी जाइलम होता है उसका निर्माण हमें पता है प्रोकैम्बियम या फिर प्राइमरी मेरिस्टेम के द्वारा है वो इसका निर्माण है वो होता है। इसका किसका निर्माण, प्राइमरी जाइलम का निर्माण प्रोकैम्बियम या फिर प्राइमरी मेरिस्टेम के द्वारा होता है। जब प्राइमरी जो मेरिस्टेम है उसमें डिफ्रेंसिएशन होता है तो प्रोटोजाइलम और मेटाजाइलम का है वो निर्माण होता है, यानी कि जो पहले बना उसे प्रोटोजाइलम कहते हैं और जो बाद में बनेगा उसे क्या कहेंगे, मेटाजाइलम। अब दूसरा टाइप है वो होता है सेकेंडरी जाइलम। जो सेकेंडरी जाइलम है उसका जो निर्माण है वो वेस्कुलर या फिर लेटरल जो मेरिस्टेम है उसके द्वारा है वो इसका निर्माण होता है। वेस्कुलर या फिर लेटरल जो मेरिस्टेम है उसके द्वारा है वो इसका निर्माण होता है और इसके अंदर है वो डिफ्रेंसिएशन है वो नहीं होता। यानी जाइलम में दो पार्ट है वो हमने देखे, प्राइमरी जाइलम और सेकेंडरी जाइलम। जो प्राइमरी जाइलम होता है उसका निर्माण होता है प्रोकैम्बियम के द्वारा। जो सेकेंडरी जो जाइलम होता है उसका जो निर्माण होता है वो होता है दो टाइप के जाइलम होते हैं, प्रोटोजाइलम एक मेटाजाइलम। जो प्रोटोजाइलम है वो पहले बनता है, मेटाजाइलम बाद में बनता है। अब हम बात करेंगे जो सेकेंडरी जाइलम। सेकेंडरी जाइलम है उसका निर्माण वेस्कुलर वेस्कुलर या फिर हम कैम्बियम कह सकते हैं और लेटरल मेरिस्टेम के द्वारा इसका निर्माण होता है और इसमें डिफ्रेंसिएशन की क्रिया है वो नहीं होती। प्राइमरी जाइलम में डिफ्रेंसिएशन की जो क्रिया यानी विभेदन की क्रिया से दो प्रकार के जाइलम है वो बनते हैं, एक प्रोटोजाइलम, दूसरा था मेटाजाइलम। अब हम बात करेंगे जो फ्लोएम है उसके बारे में कि जो फ्लोएम है वो होता है किस टाइप का। जो फ्लोएम होता है वो दो टाइप का होता है। फ्लोएम भी दो टाइप का होता है, एक प्राइमरी फ्लोएम, एक होता है सेकेंडरी फ्लोएम। जो प्राइमरी जो फ्लोएम होता है उसका निर्माण है वो प्राइमरी मेरिस्टेम के द्वारा होता है और इसमें भी जब डिफ्रेंसिएशन यानी विभेदन की जब क्रिया होती है तो प्रोटोफ्लोएम और मेटाफ्लोएम का है वो निर्माण होता है। जो प्रोटोफ्लोएम है उसमें जो चालनी नलिका है उसका आकार है वो छोटा होता है, जबकि जो मेटाफ्लोएम है उसमें प्राइमरी जो जो चालनी जो नलिका है उसका आकार है वो बड़ा होता है। स्लाइव ट्यूब का आकार बड़ा होता है, प्राइमरी में छोटा और सेकेंडरी में मेटा में मेटाफ्लोएम में है वो बड़ा आकार है वो इसका होता है। अब हम बात करेंगे सेकेंडरी फ्लोएम के बारे में। जो सेकेंडरी फ्लोएम है वो वेस्कुलर कैम्बियम या लेटरल मेरिस्टेम के द्वारा है वो इसका निर्माण है वो होता है। जाइलम व फ्लोएम है उसमें दोनों जो लक्षण है वो सेम सेम है, यानी कि इसमें भी प्राइमरी में जाइलम में भी डिफ्रेंसिएशन हुआ और प्राइमरी जो फ्लोएम है उसमें भी डिफ्रेंसिएशन हुआ। इसका निर्माण भी है वो प्राइमरी मेरिस्टेम के द्वारा हुआ, इसका निर्माण भी प्राइमरी मेरिस्टेम या फिर प्रोकेम्बियम के द्वारा हुआ। जब विभेदन हुआ तो इसमें प्रोटोजाइलम बना और इसमें भी प्रोटोफ्लोएम और मेटाफ्लोएम, इसमें भी प्रोटोफ्लोएम और मेटाफ्लोएम। लेकिन जब जो लक्ष्य जो इसमें दोनों में जो भिन्न है वो सिर्फ इतना है कि ये पहले निर्मित हुआ, ये बाद में निर्मित हुआ। इसमें जो चालनी नलिका का आकार छोटा होता है, मेटा में बड़ा आकार होता है और इसमें भी जो सेकेंडरी जाइलम है उसमें डिफ्रेंशिएशन नहीं होता, इसमें भी डिफ्रेंशिएशन है वो नहीं होता और लेटरल मेरिस्टेम के द्वारा इसका निर्माण होता है। उसी प्रकार जो सेकेंडरी फ्लोएम है उसमें भी लेटरल मेरिस्टेम या वेस्कुलर कैम्बियम, दोनों वेस्कुलर कैम्बियम के द्वारा है वो इसका निर्माण होता है, दोनों सेम सेम है। अब हम जो तीसरा टाइप है वो कैम्बियम के बारे में है। जो अब कैम्बियम है उसके बारे में बात करेंगे। जो कैम्बियम होता है उसमें मोनोकोट जो प्लांट्स होते हैं उसमें जो सेकेंडरी ग्रोथ होती है वो होती है एब्सेंट। जो डाइकोट जो प्लांट्स है उसमें जो सेकेंडरी जो ग्रोथ होती है वो होती है प्रेजेंट।
अब हम जो वेस्कुलर जो बंडल है उसके टाइप है वो किस आधार पर प्रोटोजाइलम और मेटाजाइलम की जो पोजीशन होती है उसके आधार पर है, वो हम बात करेंगे। इसकी तीन पार्ट है वो होते हैं, एक होता है एक्जार्क, एक होता है एंडार्क और एक होता है मेजार्क। किसके आधार पर? प्रोटोजाइलम और मेटाजाइलम की जो पोजीशन होती है उसके आधार पर तीन टाइप होते हैं, एक्जार्क, एंडार्क और मेजार्क। जो एक्जार्क होता है वो रूट है, उस रूट दो टाइप की होती है, एक डाइकोट, एक होती है मोनोकोट। जो डाइकोट जो रूट होती है, पी एक्स का मतलब परी, जो प्रोटोजाइलम परिधि पर पाया जाता है, एम एक्स का मतलब जो सेंटर में पाया जाता है प्रोटोजाइलम। जो पी एक्स होती है यानी कि एक्जार्क में क्या होता है, जो प्रोटोजाइलम होता है वो होता है परिधि की तरफ, जबकि एम एक्स का मतलब है जो मेटाजाइलम होता है वो होता है सेंटर की तरफ। ये परिधि है, इसकी तरफ जो सबसे पहले जो जाइलम पाए जाते हैं वो पाए जाते हैं प्रोटोजाइलम, वो होता है परिधि की तरफ। जो मेटाजाइलम होता है वो पाया जाता है सेंटर की तरफ। अब दूसरा जो टाइप है वो है एंडार्क। एंडार्क में स्टेम है वो आता है जैसे कि मोनोकोट और डाइकोट। स्टेम ऑफ जिम्नोस्पर्म का जो स्टेम है उसमें है ये प्रेजेंट होता है। इसमें क्या होता है कि जो प्रोटोजाइलम होता है वो होता है सेंटर की तरफ, जबकि जो मेटाजाइलम होता है वो परिधि की तरफ होता है। इसमें ये परिधि की तरफ हो गया मेटाजाइलम, और जबकि ये सेंटर की तरफ है वो कौन सा हो गया प्रोटोजाइलम। दो यानी कि दोनों आपस में है वो विपरीत होते हैं। ये रूट में है वो पाया जाता है, ये स्टेम में पाया जाता है। जो पी एक्स, पी एक्स यानी प्री, प्रोटोजाइलम ये होता है परिधि की तरफ, एक्जार्क के अंदर जो मेटाजाइलम होता है वो होता है सेंटर की तरफ। अब तीसरा जो टाइप है वो है मेजार्क। मेजार्क यानी राइजोम ऑफ, जो राइजोम होता है फर्न्स में उसमें पाया जाता है। Stem of ferns dicot, dicot जो स्टेम होते हैं उसमें पाया जाता है। इसमें क्या होता है कि जो मेटाजाइलम है वो प्रोटोजाइलम के चारों तरफ है वो चक्कर लगाता रहता है। ये अंदर वाला हो गया मेटाजाइलम, और जो बाहर वाला अंदर वाला हो गया प्रोटोजाइलम, और जो मेटाजाइलम है वो इसके बाहर की तरफ है वो चक्कर लगाता है। ये सारे जो मेटाजाइलम है वो प्रोटोजाइलम के चारों तरफ है वो चक्कर लगाते हैं। यानी जो वेस्कुलर प्रोटोजाइलम और मेटाजाइलम की पोजीशन के आधार पर तीन टाइप है, एक एक्जार्क, मेजार, मेजार्क और एंडार्क। एक्जार्क में क्या होता है कि जो प्रोटोजाइलम होता है वो परिधि की तरफ होता है, मेटाजाइलम सेंटर में पाया जाता है। एंडार्क में क्या होता है, ये स्टेम में होता है और इसमें जो प्रोटोजाइलम होता है वो सेंटर की तरफ होता है और मेटाजाइलम होता है वो परिधि की तरफ है वो पाया जाता है। और मेजार्क में क्या होता है कि जो प्रोटोजाइलम के चारों तरफ है वो मेटाजाइलम है वो चक्कर लगाता है। ये है।
अब जो वेस्कुलर जो बंडल यानी कि ये आप इससे समझ सकते हैं वी बी एन यानी वेस्कुलर बंडल नंबर हो गए और एक्स का मतलब हो गया जाइलम, पी का मतलब फ्लोएम और जो आर है वो रेडियस है वो है और सी का मतलब हो गया कैम्बियम, यानी जहाँ पर शॉर्ट है वो आ जाए तो आप इनसे जो ये वर्ड लिखे हैं इनसे समझ सकते हैं। Vascular bundle on the basis of number यानी नंबर के आधार पर वेस्कुलर बंडल नंबर के आधार पर है वो तीन टाइप के होते हैं। एक होता है डाई आर्क, दूसरा ट्राई आर्क और तीसरा होता है पॉली आर्क। जो डाई आर्क यानी दो वेस्कुलर बंडल की संख्या है वो दो होती है, ट्राई आर्क यानी वेस्कुलर बंडल की संख्या तीन होती है और पॉली आर्क यानी वेस्कुलर बंडल की संख्या है वो तीन होती है। डाइकोट जो स्टेम होता है उसमें वेस्कुलर जो बंडल होते हैं वो होते हैं दो से छः। इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि जो डाइकोट स्टेम होता है उसमें जो वेस्कुलर बंडल की संख्या होती है वो डाइआर्क से हेजार्क है वो होती है और मोनोकोट जो स्टेम होता है उसमें जो वेस्कुलर जो बंडल है उनकी संख्या है वो छः से अधिक होती है। आईएमपी है वो लगा लेना, सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है, एग्जाम में है वो दो से तीन दफ़ा है ये क्वेश्चन है वो पूछा गया है कि मोनोकोट स्टेम में वेस्कुलर बंडल की संख्या है वो कितनी होती है, तो कितनी होती है, तो हम जवाब देंगे छः से अधिक होती है। अब हम जो वेस्कुलर बंडल है उसकी बात है वो करेंगे। वेस्कुलर बंडल है वो इसमें है वो जो रेडियस होती है उसके आधार पर है वो कितने टाइप के है वो होते हैं, यानी तीन टाइप है वो वेस्कुलर बंडल के हमने पढ़े। एक तो पढ़ा हमने जो प्रोटोजाइलम और मेटाजाइलम की पोजीशन के आधार पर, दूसरा हमने जो टाइप पढ़ा वो पढ़ा कि नंबर के आधार पर, और, और तीसरा जो ये है ये है हो गया रेडियस के आधार पर है वो वेस्कुलर बंडल के है वो प्रकार हैं। वो तीन टाइप के हैं, एक है रेडियल, दूसरा है कंजॉइंट और तीसरा है कोइनसेंट्रिक यानी अरीय, संयुक्त और सहकेंद्रीय है वो तीन टाइप हैं। एक है सबसे पहले रेडियल वाला, ये रूट में पाया जाता है। एक मोनोकोट और डाइकोट, जो जाइलम और जो फ्लोएम है वो एक रेडियस पर है वो नहीं होते, यानी अलग-अलग जो रेडियस होती है वो इस टाइप से है, वो रेडियस पर है वो अलग, इसकी रेडियस अलग है और इसकी रेडियस है वो अलग है। जाइलम ये हो गया जाइलम और एक, एक हो गया है फ्लोएम, यानी जो दोनों जाइलम और फ्लोएम है वो अलग-अलग रेडियस पर है वो प्रेजेंट होते हैं। दूसरा है कंजॉइंट। कंजॉइंट है वो है जब जाइलम एवं फ्लोएम एक ही रेडियस पर हो, यानी कि जाइलम इस रेडियल के अंदर क्या था, अलग-अलग थे जाइलम व फ्लोएम अलग-अलग रेडियस पे थे, जबकि कंजॉइंट होता है उसमें जाइलम व फ्लोएम है वो एक ही रेडियस पर है वो प्रेजेंट होते हैं। कि जो दो टाइप होते हैं, एक होता है कोलेटरल, दूसरा होता है बाई कोलेटरल। कोलेटरल है उसमें एक आता है ओपन, एक आता है क्लोज्ड। ओपन होता है उसमें कैम्बियम है वो प्रेजेंट होती है, और जबकि जो क्लोज्ड होता है उसमें कैम्बियन, कैम्बियम है वो एब्सेंट होती है। जो डाइकोट स्टेम है उसमें जो कैम्बियम है वो प्रेजेंट होती है और ये ओपन होता है। यानी क्वेश्चन है वो किस टाइप से पूछा जाएगा कि डाइकोट, ध्यान से सुननी है ये बात कि क्वेश्चन है वो इस टाइप से पूछा जाएगा कि डाइकोट जो स्टेम होता है उसमें vascular bundle है वो किस टाइप का होता है। तो हमारा जो आंसर होगा कि कंजॉइंट होता है, कोलेटरल होता है, यानी ओपन होता है, और कैम्बियम है वो, यानी कैम्बियम है वो प्रेजेंट तो होगी। यानी हम आंसर कैसे देंगे कि कंजॉइंट, कोलेटरल और ओपन होता है डाइकोट स्टेम में। जबकि जो मोनोकोट जो स्टेम होता है उसमें हम आंसर कैसे देंगे कि ये हो गया मोनोकोट स्टेम में कैसा होगा कि कंजॉइंट होगा, क्लोज्ड होगा, कंजॉइंट और क्लोज्ड है वो होगा मोनोकोट स्टेम के अंदर। अब दूसरा जो टाइप था, यानी कि दो टाइप थे कंजॉइंट के, एक कोलेटरल और बाइकोलेटरल। कोलेटरल के दो टाइप थे, ओपन और क्लोज्ड। ओपन है वो डाइकोट में पाया जाता है, जबकि क्लोज्ड है वो मोनोकोट में पाया जाता है। डाइको जो दूसरा टाइप है, एक कोलेटरल, दूसरा टाइप है बाइकोलेटरल। जो बाइकोलेटरल है वो स्टेम ऑफ कुकर बेटा है उसमें पाया जाता है, स्टेम ऑफ कुकर बेटा में पाया जाता है। जाइलम के दोनों ओर कैम्बियम और फ्लोएम है वो इसमें स्थित होता है, यानी कि जाइलम के दोनों ओर कैम्बियम पाया जाता है और एक पाया जाता है फ्लोएम है वो प्रेजेंट होता है। ऊपर वाला फ्लोएम, फिर नीचे है कैम्बियम और फिर इसके नीचे है जाइलम, और जाइलम के बाद में क्या गया, फ्लोएम आएगा यहाँ पर, और फिर ये तीसरा टाइप आ गया वो आ गया कैम्बियम। यानी जाइलम के दोनों ओर कौन उपस्थित होते हैं, एक होता है फ्लोएम और एक होता है जाइलम। यहाँ पर है वो पी है, यानी एक तरफ है वो जाइलम प्रेजेंट होता है और एक तरफ होता है फ्लोएम, कैम्बियम होता है और एक तरफ होता है फ्लोएम। अब हम जो आगे बात करेंगे वो बात करेंगे इसके बारे में। जो तीसरा टाइप था, हमने दो टाइप है, एक टाइप रेडियल था, दूसरा कंजॉइंट और तीसरा कॉन्सेंट्रिक। तो अब तीसरा टाइप है वो कॉन्सेंट्रिक है, वो आ गया कॉन्सेंट्रिक vascular bundle. इसमें क्या होता है कि जाइलम व फ्लोएम है वो एक ही सेंटर है, है वो प्रेजेंट होते हैं। एक है एम्फीक्राइबल, दूसरा है एम्फीवेशल, यानी दो टाइप है, एम्फीक्राइबल और एम्फीवेशल। एम्फीक्राइबल है उसे हाइड्रोसेंट्रिक है वो कहते हैं, जबकि एम्फीवेशल है उसे लेप्टोसेंट्रिक कहते हैं। जो एम्फी क्राइबल होता है उसमें जाइलम सेंटर में हो और जाइलम व फ्लोएम के चारों तरफ स्थित होता है, यानी फ्लोएम होता है वो जाइलम यानी अंदर है वो जाइलम पाया जाता है और इसके बाहर की तरफ है वो फ्लोएम पाया जाता है, यानी फ्लोएम होता है वो जाइलम के चारों तरफ है वो स्थित होता है। अंदर वाला हो गया जाइलम और बाहर की तरफ है जो फ्लोएम होता है वो हो गया एम्फीक्राइबल है वो इसे कहते हैं। अगर इस टाइप से हो, अगर जो जाइलम होता है वो हो बाहर की तरफ, जाइलम है वो हो गया बाहर की तरफ और फ्लोएम है वो अंदर की तरफ पाया जाता है, तो वो हो गया एम्फीवेशल। तो जो एम्फीक्राइबल है उसके जो एग्जाम्पल है वो राइजोम ऑफ फर्न्स, स्लेजिनेला और साइक्लोपोडियम है, वो इसके तीन एग्जाम्पल है वो हो गए। और दूसरा था एम्फीवेशल। एम्फीवेशल में लेप्टो लेप्टोसेंट्रिक, जब फ्लोएम केंद्र में हो और फ्लोएम के चारों तरफ जाइलम है वो प्रेजेंट हो तो उसे कहते हैं एम्फीवेशल। इसके जो एग्जाम्पल है वो यक्का और ड्रोसिना है, वो इसके एग्जाम्पल है वो आ जाएंगे। यानी कि हमने जो क्वेश्चन है वो इस टाइप से है वो पूछा जाएगा कि राइजोम जो स्लेजिना है, स्लेजिनेला है उसमें जो vascular bundle है वो किस टाइप का है वो पाया जाता है, तो कोइनसेंट्रिक पाया जाएगा और एम्फीक्राइबल है वो पाया जाएगा। एम्फीक्राइबल का मतलब हो गया कि जाइलम है वो केंद्र में हो और जो फ्लोएम है वो इसके बाहर की तरफ हो। इसी प्रकार जो यक्का है या फिर ड्रोसिना है अगर हमें पूछें तो ये हो गया एम्फीवेशल है वो हो गया और लेप्टोसेंट्रिक है वो हो गया ये। तो आज हमने जो वेस्कुलर जो बंडल है उसके बारे में है वो जाना। आगे की चर्चा हम करेंगे कल। धन्यवाद।